नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। अगर हम हथेली को देखते हैं तो हथेली का जो आकार है, एक आयताकार भी है और एक चौकोर किस्म की हथेली भी है। दोनों गुण यहाँ पे दिखाई देते हुए नज़र आ रहे हैं। देखिएगा, मेहनत करते हैं और बहुत ज़्यादा मेहनती हैं, लेकिन सही दृष्टिकोण भी है। आइडियाज़ भी बहुत अच्छे अपने जीवन में लगाते हैं। दूसरी अगर हम बात इस हथेली में देखें तो वर्तमान समय में उंगलियों का जो झुकाव है, बीच की उंगली की तरफ ज़्यादा दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा ही सही, लेकिन शनि के नेगेटिव गुणों में वृद्धि करती हुई आपकी हथेली है। ऐसे में व्यक्ति कई बार दुखी या जीवन में खुशियों में थोड़ी बहुत कमी देखने को मिलती है और कोई भी अगर काम ऐसा व्यक्ति करे तो निश्चित तौर पे बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद ही फल की प्राप्ति होती है। अगर हम यहाँ पे आपकी रेखाओं की बात करें हथेली में, तो इस समय जो है बहुत सारी रेखाएँ यहाँ पे दिखाई दे रही है। थोड़ा सा संघर्ष की स्थिति यहाँ पे दिखाई दे रही है। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम के बाद भी हल्के रूप में अभाव की स्थिति यहाँ पे नज़र आ रही है और थोड़ा सा मानसिक परेशानी भी दिखाई देती हुई हथेली में नज़र आ रही है। अगर हम आपकी जीवन रेखा को देखें तो जीवन रेखा सीधी इस तरह से न जा कर के आपके जो है इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है। इसमें चंद्रमा का प्रभाव पड़ता हुआ और यहाँ पे जो है केतु का प्रभाव पड़ता हुआ भी दिखाई दे रहा है। थोड़ा जीवन में उतार चढ़ाव ज़्यादा रहते हैं। अगर जीवन रेखा इस तरह से चंद्रमा का प्रभाव पड़ता हुआ और केतु का प्रभाव पड़े तो हल्के रूप में ही सही, लेकिन जीवन में उतार चढ़ाव ज़्यादा रहते हैं। तरक्की तो बहुत अच्छी मिलती है और जीवन भी लंबा होता है और जीवन में मोक्ष की भी प्राप्ति होती है, लेकिन व्यक्ति जितनी योजनाएँ बनाता है, जिस तरह से कल्पनाएँ करता है, वो मेहनत का फल तो मिलता है लेकिन थोड़ी सी लेट मिलता है। अचानक किसी चीज़ की प्राप्ति नहीं हो पाती है और उतार चढ़ाव और स्थिरता बनी रहती है। लेकिन बहुत बड़ी हानि, बहुत बड़ी दुर्घटना या कष्ट यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। स्वास्थ्य के मामले में ठीक ठाक रहेंगे और आगे का जीवन और भी अच्छा यहाँ पे दिख रहा है।
यहाँ पे अगर हम देखें, मस्तिष्क रेखा आपकी बहुत सुंदर और लंबी है। आपको लंबी और हवाई यात्रा का मौका निश्चित तौर पे मिलेगा। और जिस तरह से आपकी हथेली में रेखाएँ बनी हुई है, दो जगह पे आपकी यात्रा का बहुत सुखद जो है वर्ष बता रहा है। एक तो बावनवा वर्ष, जब आप बावनवें वर्ष में प्रवेश करेंगे, आपको चाहे भूमि से संबंधित लाभ हो, चाहे आपको भूमि के अलावा कहीं से जो है पैसों का लाभ हो, या आपको लंबी हवाई यात्रा का लाभ हो, ये मिलेगा। नहीं तो चौवनवें वर्ष में निश्चित तौर पे आपकी हथेली में दिखाई दे रहा है। अगर इन दोनों रेखाओं का प्रथम चरण देखा जाए तो आपका जीवन का जो प्रारंभिक भाग रहा होगा, वो थोड़ा ज़्यादा जो है संघर्षमय रहा होगा, थोड़ा ज़्यादा कष्टप्रद रहा होगा, लेकिन उसके बाद जो है आपका जीवन बहुत सुंदर रहा है। उसका कारण भी है, आपका जो शुक्र पर्वत पे है उस पे वर्टिकल लाइनें यहाँ पे साफ मात्रा में दिखाई दे रही है। और जब भी व्यक्ति के शुक्र पर्वत पे वर्टिकल लाइनें होती है तो ऐसा व्यक्ति अपने कार्य के प्रति जुझारूपन रहता है व्यक्ति का। जब किसी काम को हाथ में लेते हैं, जब तक उस काम की पूर्ति नहीं हो पाती है तब तक जो है छोड़ते नहीं है। और यहाँ पे आपकी हृदय रेखा देखें तो हृदय रेखा इस तरह से और गुरु श्रेष्ठ बृहस्पति से यहाँ पे युक्ति बनाते हुए नजर आ रही है। ये भी बहुत श्रेष्ठ है। आप सबके लिए सोचने वाले व्यक्ति हैं और ज़्यादातर अपने परिवार के मामले में देखें तो सबके लिए सोचते हैं। विद्वता भी अच्छे है, बुद्धिमानी से भी काम लेते हैं, तेजस्वी भी हैं। जिसको चाहेंगे तो हृदय से चाहेंगे, हृदय से प्रेम करेंगे और प्रेम के मामले में सर्वश्रेष्ठतम व्यक्ति हैं। अंत तक निभाने वाले लोगों में से एक है। थोड़ा स्वाभिमानी है और स्वाभिमान के साथ साथ कई बार जो है अभिमान का पुट भी आ जाता है। हाँ, आप में पूर्णतः विश्वास किया जा सकता है, निर्मल हृदय के व्यक्ति हैं और जीवन में आपने अपनी मेहनत से बहुत कुछ पाया है, लेकिन संघर्ष की वजह से आपको लगता नहीं है। और ईश्वर की निश्चित रूप से आप में बहुत अच्छी जो है कृपा बनी हुई है और रही हुई है। चाहे किसी भी प्रकार से हो, चाहे व्यापार करके, नौकरी करके, कोई और भी काम करके, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत आप कर रहे हैं और करते चले आए हैं। ये आपकी हथेली की हृदय रेखा बता रही है। दूसरी बात, अगर हम यहाँ पे देखें, एक बहुत सुंदर रेखा आपको दिखाई दे रही है जिसे हम कहते हैं मंगल की रेखा।
साफ तौर पे दिख रही है यहाँ पे, जो आपकी प्रतिभा को और तीव्र बुद्धि को यहाँ पे इंगित करती हुई नजर आ रही है। आपको दूसरों का सहयोग भी अच्छा मिला होगा और आगे भी अच्छा मिलता रहेगा। और जीवन काल में भगवान की बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। आप में सोचने और समझने की शक्ति भी विशेष रूप से मौजूद है। जीवन काल में यदि कोई निर्णय ले लेते हैं तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी आपका अंदर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और आपका जो जीवन है, आपका जो व्यक्तित्व है, अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली होता जाएगा। ये आपकी मंगल की रेखा बताती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। दूसरी बात देखो, मंगल की रेखा, ठीक है ना, इस मंगल की रेखा को धन रेखा भी कहते हैं। ये अच्छी मानी जाती है, ये धन भी देती है, ये जमीन और जायदाद से धन देती है। नाव या बोट, इन सब चीज़ों से बड़ा लाभ व्यक्ति को होता है। ऐसे लोगों को लकड़ी से लाभ मिलता है, कागज का उद्योग होता है तो बड़ा लाभ मिलता है। और यदि ये रेखा है और भाग्य रेखा है तो भी जो है व्यक्ति को बहुत अच्छा लाभ जीवन काल में मिलता है। दूसरी बात अगर हम कहें यहाँ पे, इस तरह से वर्ग के चिन्ह जो है मंगल क्षेत्र पे बना हुआ हो तो व्यक्ति को अचल संपत्ति का अच्छा खासा लाभ की प्राप्ति होती है। और विशेषतर ऐसे जातकों को 28वें वर्ष, 36वें वर्ष और 42वें वर्ष में विशेष सफलता की प्राप्ति इन चीज़ों में होती है। दूसरी अगर हम यहाँ पे बात करें, आपका जो धन का ग्रह है, जिसे हम गुरुश्रेष्ठ कहते हैं, जिसे हम बृहस्पति कहते हैं, ये सुंदर और पुष्टता लिए हुए यहाँ पे दिखाई दे रहा है, श्रेष्ठ है, उन्नति करेंगे और जो आपसे जुड़ेगा या आपके संसर्ग में आएगा काफ़ी हद तक उसकी भी उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे और मान सम्मान प्रतिष्ठा हमेशा बनी रहेगी और अपने क्षेत्र में निश्चित रूप से जो है विकास होगा। यहाँ पे इस तरह से लकीरें बनी हुई है और एक वर्ग का चिन्ह बना हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। ये निश्चित तौर पे इस और इशारा कर रहा है कि आप में जो है टीचिंग की शक्ति बहुत अच्छी है, बहुत सुंदर टीचिंग की शक्ति यहाँ पे दिखाई दे रही है। कुशल प्रशासक के गुण यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। दूसरी अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो देखिएगा आपकी भाग्य रेखा इस तरह से जाती हुई और एकाएक जो है हृदय रेखा पे रुक सी रही है। देखिएगा ये 48 से लेके चौवन वर्ष के बीच आपको बहुत अच्छा फायदा तो पहुंचाएगा, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जल्दबाजी में या भावनाओं के वशीभूत होकर अगर आप कोई ऐसा निर्णय कर लेते हैं जो गलत हो सकता है तो उस गलत निर्णय के कारण आप अपने विकास को अवरुद्ध कर लेंगे और फिर जो है वो विकास पटरी पे आना बहुत मुश्किल है और आप उसके लिए पछता सकते हैं। थोड़ा सा ध्यान रखने की कोशिश करिएगा, क्योंकि यहाँ पे एक रेखा जो है इस भाग्य की रेखा को काटती हुई नजर आ रही है। दूसरी अगर बात करें, एक रेखा इस तरह से जाती हुई बुध की ओर जा रही है। देखिए ये ढाई से तीन वर्षों का समय लेगी और आप अचानक धन की प्राप्ति ये निश्चित रूप से आपके जीवन में कराएगी, आपके परिश्रमों द्वारा, आपके जो है अथाह मेहनत के द्वारा और आपके अच्छी जो है योजना के द्वारा। अगर हम आपके अंगूठे को देखते हैं, लचीला है, परिस्थिति के अनुसार ढलने वाला व्यक्तित्व यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और प्रथम पौरवा देखें तो इच्छा शक्ति बहुत अच्छी है जीवन में कुछ करने की। सेकंड पौरवे को देखें तो तर्क की शक्ति भी बहुत अच्छी है, अपनी बातों को दूसरों को समझाने में भी माहिरता हासिल है। दोनों के बीच एक सुंदर सा जो है यव का चिन्ह बनता हुआ नजर आ रहा है। देखिएगा, भावुक किस्म के भी व्यक्ति हैं, भावुकता भी आपके अंदर है और तहजीब पसंद व्यक्ति भी है, अनुशासन से जीना भी अच्छा लगता है। आपको अपने जीवन काल में अगर आप मेहनत करें और भावनाओं के वशीभूत होकर गलत निर्णय न लें तो आपको अपने जीवन काल में अपने घर की प्राप्ति जरूर होगी, अपने घर का सुख किसी न किसी रूप में अवश्य मिलेगा। ये आपकी हथेली का बता रहा है। और इस अंगूठे के नीचे के इस भाग को हम शुक्र का पर्वत कहते हैं। ये आचार्य शुक्र हैं, इसके बारे में मेरे सभी व्यूअर्स जानते हैं। कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन्हीं सभी चीज़ों के लिए और सुखद जीवन के लिए हथेली में इसका इस तरह से पुष्ट और सुंदर होना बहुत ज़रूरी है। आपकी हथेली में शुक्र सुंदर रूप से उभरा हुआ है, तेजोमय अवस्था में है, आप तेजस्वी होंगे, आपका व्यक्तित्व भी बहुत अच्छा होगा, सुंदरता और आकर्षण आपके अंदर विद्यमान होगा और हर परिस्थिति को हंसते हंसते झेलने की क्षमता भी आप में मौजूद होगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान बना रहेगा और परिवार का भरपूर सहयोग आपको मिलता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन देखिएगा, एक चीज़ कहना चाहूँगा, आपका हथेली और आपका शुक्र ग्रह केवल आपके सुखों को बताता है कि परिवार का आपको साथ मिलेगा कि नहीं मिलेगा। इसमें कह रहा है कि मिलेगा, परिवार का भरपूर आपको सहयोग मिलेगा और ईश्वर की कृपा भी आप पे बनी रहेगी और जीवन में भौतिक सुख सुविधाएँ भी अच्छी होंगी, आपकी पर्सनैलिटी भी निखरती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है और विशेषकर बावनवें और चौवनवें वर्ष में जो है अच्छा खासा लाभ यहाँ पे दिख रहा है। लेकिन बच्चों का भविष्य कैसा होगा, उनकी शादियाँ कब होंगी, उनका करियर कैसा होगा, इसके बारे में उनकी हथेली से ही पता चलता है। उनकी मैरिड कब होगी, ये आपकी हथेली से उनके बारे में पता नहीं चलता है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आपकी हथेली में बहुत सुंदर जो है एक त्रिभुज का आकार बनता हुआ दिखाई दे रहा है। देखिएगा तिरसठ से लेके पैंसठवें वर्ष के बीच में भी आपको अच्छा खासा जो है अचल संपत्ति का लाभ मिलता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है और निश्चित तौर पे जो है मिलेगा। दो तीन चीज़ें आपकी हथेली में है। वर्तमान में थोड़ा शनि का और संघर्ष का थोड़ा पुट यहाँ पे नजर आ रहा है थोड़ा, और शुक्र जो है हल्के रूप में अतिबली अवस्था में आते हुए दिखाई दे रहे हैं। थोड़ा मानसिक परेशानी जो है ये बढ़ा सकता है, किसी चीज़ को लेकर चिंता रह सकती है और थोड़ा सा शारीरिक प्रॉब्लम भी जो है शुक्र के कारण रह सकती है। शुक्र को पुष्ट करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मेहनत कठिनाइयों के बाद भी अभाव की स्थिति में आपको रख सकता है, इस और ज़रूरी है देखना। दूसरी बात, थोड़ा सा संघर्ष ज़्यादा रह सकता है कुछ समय तक, उसके बाद जो है बावनवें और चौवनवें वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी, और दूसरी बात ये कहूँ, जो आप भूमि से संबंधित लाभ को दर्शा रहे थे वो आपका मंगल रेखा बहुत अच्छी कह रही है और इसके लिए मैं एक सुंदर सा उपाय दूंगा। अभी तो बहुत बड़ी चीज़ इसमें फ़ायदा नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन बावनवें वर्ष में और अगर किसी कारणवश बावनवें वर्ष में वो चीज़ रुक जाती है तो चौवनवें वर्ष में जो है आपको उसका रास्ता नज़र आ जाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।